दोस्तों, हाल ही में मैंने disquiet मूवी देखा है जिसे माइकल विनिक डायरेक्ट करे हैं और इस फिल्म की कहानी थोड़ी डिफरेंट सी है। आई I mean mean, इतनी डिफरेंट है कि इसे आईएमडीबी पे मिले हैं सिर्फ 3.8 स्टार्स आउट ऑफ 10 और रॉटन टोमेटोज में पहली बार it's 0% fresh with an audience rating of only 21%। अब मेरे इस फिल्म को कवर करने के कई रीजंस हैं। फर्स्ट, इस फिल्म की कहानी बहुत अलग सी है। देन इस फिल्म की एंडिंग भी काफी क्लियर नहीं है। साथ ही मैं चाहता हूं कि आप सभी भी पूरी वीडियो देखने के बाद फिल्म को आउट ऑफ 10 रेटिंग्स दे कमेंट सेक्शन में। Now before I start this video, मैं सभी से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म की शुरुआत में हम Sam नाम के इंसान से मिलते हैं और Sam की वाइफ का नाम सेरा है। सेरा प्रेग्नेंट है एंड स्टिल Sam उसका ख्याल रखने के बजाय हमेशा अपने काम में ही लगा रहता है। Sam का एक आईटी स्टार्टअप है जो कि फिलहाल बहुत अच्छा नहीं चल रहा। इसके तुरंत बाद एक कट सीन में हमें दिखाया जाता है कि Sam के कार का एक्सीडेंट हो चुका है और वो बुरी तरह चोटिल है। वहां एक मेडिक पर्सन आता है जो Sam से कहता है कि तुम ठीक हो जाओगे। सीन अगेन कट होता है जहां हम Sam को अब अस्पताल में एक बेड पे देखते हैं। हॉस्पिटल के जिस कमरे में Sam था वहां एक बूढ़ा पेशेंट भी दूसरे बेड पे था। Sam बेड से उठ के मेडिकल इक्विपमेंट्स वगैरह अपने शरीर से डिटैच करता है और वो नर्स को बुलाने के लिए बजर दबाता है। इस दौरान Sam नोटिस करता है कि वो बूढ़ा पेशेंट अब अपने बेड पे नहीं था। तभी एकदम अचानक से वो बूढ़ा पेशेंट Sam पे हमला कर देता है और उसे मारने की कोशिश करता है। Sam hospital के कॉरिडोर में भागता है जहां उसकी इस बूढ़े से जम के हाथापाई होती है। इन द एंड Sam खुद को बचाने के लिए बूढ़े को सर्जिकल नाइफ से मार देता है। इस पॉइंट पे Sam रियलाइज करता है कि यह हॉस्पिटल काफी खाली खाली सा था और ऐसा लग रहा था मानो Sam यहाँ खो सा गया है। अब Sam जब पीछे मुड़ता है तो वहां उसे जमीन पे बूढ़े पेशेंट का शरीर नहीं दिखता, जबकि अभी कुछ ही सेकंड्स पहले तो Sam उस बूढ़े पेशेंट को मार गिराया था। ऐसे में Sam भागकर फिर से अपने कमरे में जाता है जहां वो बूढ़ा पेशेंट अब वापस अपने बेड पे पड़ा हुआ था। Sam फौरन अपने कपड़े बदलता है और अपना फोन चेक करता है जिसमें बिल्कुल नेटवर्क नहीं आ रहा था। अब इससे पहले वो कमरे से बाहर जा पाता, एक अजीब सी नर्स आके Sam को वहीं रेस्ट करने कहती है। Sam कहता है कि मुझ पे ये बूढ़ा इंसान हमला किया है, लेकिन अब बेड पे कोई नहीं था। इनफैक्ट अगले ही क्षण नर्स भी गायब हो गई थी। इस पॉइंट तक Sam बहुत कंफ्यूज था और वो नॉर्थ एलिवेटर की तरफ भागता है ताकि वो इस हॉस्पिटल से बाहर निकल सके। तभी वो देखता है कि दूर पे वही बूढ़ा पेशेंट खड़ा था जो कि अब दौड़ते हुए Sam की तरफ बढ़ता है। एंड मौके पे Sam एलिवेटर में घुस के दरवाजा बंद कर लेता है। स्टिल ये बूढ़ा पेशेंट अब एलिवेटर के ऊपर कूद गया था और ऊपर से अंदर आने की कोशिश में था, लेकिन इससे पहले वो अंदर आ पाता, लिफ्ट एक फ्लोर पे खुलता है और Sam लिफ्ट से फौरन बाहर निकल जाता है। इस पॉइंट पे Sam को हल्का सा अपना एक्सीडेंट याद आता है, जहां उस वक्त उसके करीब दो लोग थे, एक मेडिक वाला बंदा जो कह रहा था कि तुम ठीक हो जाओगे, वहीं एक पुलिस वाला भी था जो कि नेगेटिव बातें कर रहा था। फॉर एग्जाम्पल वो कह रहा था कि जिसकी कार से Sam की कार को धक्का लगा है वो बंदा पी के गाड़ी चला रहा था और वो तो मर ही गया है, सटली हिंटिंग कि Sam का भी वही हश्र होगा। अब यहां से सीन मोनिका नाम की लेडी पे शिफ्ट होता है जो कि अपना सर्जरी करवाने आई है। हम समझ पाते हैं कि मोनिका इससे पहले भी कई सर्जरी करवा चुकी है ताकि वो खूबसूरत दिख सके। वो होता है ना प्लास्टिक सर्जरी, जिससे चेहरा अच्छा कर लिया जाए, बॉडी अच्छा कर लिया जाए वगैरह वगैरह। हाँ, तो इस बार वो अपने चेस्ट एरिया की सर्जरी करवाने वाली थी ताकि वो और सुंदर दिख सके। सर्जरी से पहले नर्स कहती है कि तुम ऑलरेडी बहुत खूबसूरत हो, वहीं डॉक्टर कहता है कि मैं तुम्हें और खूबसूरत बना दूंगा। इसके बाद मोनिका को बेहोश किया जाता है और जब उसे होश आता है तो उसके आसपास कोई नहीं था। तभी एकदम से वहां तीन औरतें आती हैं जो कि नॉर्मल नहीं लग रही थी और वो मोनिका पे हमला बोल देती है। इन तीन लेडीज को देखकर ऐसा लग रहा था मानो वो भी किसी तरह की प्लास्टिक सर्जरी के लिए ही इस hospital में आई होंगी। मोनिका यहाँ चिल्लाने लगती है और उसकी आवाज Sam को सुनाई देती है। जी हाँ, ये लोग सेम hospital में अभी थे। Sam यहाँ मोनिका के कमरे में आता है और मोनिका को इन तीनों से बचा के यहाँ से बाहर निकालता है। ऑल्दो इस भिड़ंत में Sam के पेट में थोड़ी चोट जरूर आ गई थी। खैर, इसके बाद Sam और मोनिका एक दूसरे से इंट्रोड्यूस होते हैं और अब दोनों मिलकर इस hospital से निकलने की सोचते हैं। hospital का लैंडलाइन फोन भी डेड था और इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आगे क्या किया जाए। तभी इन्हें किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और Sam आवाज का पीछा करके एक कमरे में पहुंचता है जहां कार्टर नाम का एक इंसान टेबल पे हैंडकफ्ड था। कार्टर का कहना था कि उसे एक कॉप और डॉक्टर बेड से बांध दिए हैं और वो इस hospital पे इसलिए आया था क्योंकि उसे एक गोली लगी थी। मोनिका पूछती है कि तुम्हें कौन गोली मारा था और कार्टर कहता है कि मुझे एक पुलिस वाला गोली मारा था। यह सुन के मोनिका कार्टर की मदद नहीं करना चाहती थी, लेकिन Sam उसकी नहीं सुनता और कार्टर को आजाद कर देता है। अब ये तीनों hospital में साथ थे, लेकिन कुछ ही देर बाद इन पे वो तीन अजीब दिखने वाली औरतें फिर से हमला कर देती हैं। ऐसे में Sam, मोनिका और कार्टर सीढ़ियों से भागने लगते हैं और Sam यहाँ एग्जिट का दरवाजा होल्ड कर रहा था, वहीं मोनिका और कार्टर नीचे भाग रहे थे। थोड़ी देर बाद जब Sam भी नीचे की ओर भागता है तो उसे लगता है मानो नीचे धुआं है और आग लगी हुई है। तभी एकदम से एक लंबा चौड़ा सा नर्स आता है जो कि Sam को स्टे एग्जिट से बाहर खींच लेता है और उसे नीचे जाने से मना करता है। Sam कहता है कि मेरे दो दोस्त नीचे गए हैं और मुझे उनकी मदद करना है, लेकिन ये आदमी कहता है कि वो तुम्हारे दोस्त नहीं है। इसके बाद Sam को इस आदमी के चेहरे के फीचर्स गायब होते दिखते हैं, जिससे उसका फेस बहुत डरावना दिख रहा था। लेकिन इससे पहले आगे कुछ होता, यहाँ एक लेडी आती है जो कि इस बड़े से आदमी को रेंच से मार के गिरा देती है। इस पॉइंट तक Sam बेहोश होने लग गया था और ऐसे में ये लेडी जिसका नाम लिली है वो Sam को स्ट्रेचर पे ले जाने लगती है। तभी सीन में एक बूढ़ा आदमी व्हील चेयर पे आता है जिसका नाम वर्जिल था। वर्जिल और डॉक्टर लिली में थोड़ी बातें होती हैं, जहां लिली कह रही थी कि मैं Sam को नीचे ले जा रही हूं, लेकिन वर्जिल कहता है कि मेरे रहते तुम इसे नीचे नहीं ले जा सकती। लिली कहती है कि ये बंदा वर्कोहॉलिक है, देन वुमेनाइजर है, साथ ही इसका एक्सीडेंट टेक्स्ट एंड ड्राइव करने के कारण हुआ है। इस पे वर्जिल कहता है कि मे बी Sam एक गुड हार्ड वर्किंग ह्यूमन है जो कि आगे चल के एक फादर बनेगा। हाँ, लाइफ में वो कुछ मिस्टेक्स किया है बट स्टिल उसका एक्सीडेंट दूसरे ड्रंक ड्राइवर के कारण हुआ है। ये सुनकर लिली कहती है कि फाइन, ये Sam का ही चॉइस होगा कि वो ऊपर जाएगा या फिर नीचे। खैर इसके बाद सीन फिर से Sam पे शिफ्ट होता है जिसे वापस एक hospital बेड पे होश आता है। Sam तुरंत कपड़ा पहनता है, देन एक पेन किलर का डब्बा उठाता है और रूम से बाहर निकलता है। वहां Sam की मुलाकात फ्रैंक नाम के पुलिस वाले से होती है जिसके हाथ में पिस्टल था। ये दोनों फौरन रियलाइज करते हैं कि they are on the same side और उन पे इस hospital में कुछ अजीब लोग हमला कर रहे हैं। यहाँ फ्रैंक Sam को खिड़की से बाहर देखने कहता है और खिड़की के बाहर बिल्कुल अंधेरा था, एज if पूरे शहर में इलेक्ट्रिसिटी ही ना हो। Sam कहता है कि मे बी कुछ आपदा आई है, लाइक सम अटैक और मे बी हैकिंग वगैरह कुछ हुआ है वर्ल्ड वाइड जिससे पूरा शहर का पावर गया है। लेकिन hospital में लाइट इसलिए है क्योंकि यहाँ का जनरेटर शायद अब तक चल रहा होगा। अब यहाँ पे हमें पुलिस वाले की लाइफ की कुछ झलकियां दिखाई जाती है, लेकिन उसको मैं एक साथ बाद में कवर करूंगा। फिलहाल जब Sam विंडो से बाहर देख के पीछे मुड़ता है तो पुलिस वाला फ्रैंक वहां पे नहीं था। खैर Sam रेंच लेकर hospital में भटकने लगता है जब उसकी मुलाकात वर्जिल से होती है। Sam वर्जिल से बात करके उसको बताता है कि कैसे वो इस hospital में फंस गया है और उसके साथ अजीब घटनाएं हो रही है। यहाँ वर्जिल बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं था, इनफैक्ट उसे सब पता था। वर्जिल का कहना था कि लिली तुम्हें नीचे ले जा रही थी लेकिन मैंने उसे रोका, मेरी मानो तो तुम ऊपर जाओ जहां शायद तुम्हारे फोन में नेटवर्क आ जाएगी एंड फिर तुम अपनी वाइफ से बात करके यहाँ से निकल पाओगे। तभी Sam को गन शॉट्स की आवाज सुनाई देती है और वो वर्जिल को लेकर यहाँ से निकलने की सोचता है। अब कमरे से बाहर आते ही इन्हें लिली मिल जाती है और ये लोग डिसाइड करते हैं कि वो फ्रैंक को खोज के उसके साथ आगे बढ़ेंगे क्योंकि फ्रैंक के पास एक गन है। यहाँ एक अजीब बात यह थी कि लिली बार बार नीचे आने की बात कर रही थी, वहीं वर्जिल बार बार ऊपर छत पे जाने की बात कर रहा था। इस पॉइंट पे इन्हें फिर से वही बड़ा सा आदमी दिखता है जो कि कॉरिडोर में घूम रहा था और वर्जिल का कहना था कि अगर हम उससे आराम से बात करें तो वो हमें शायद रास्ता बताएगा। लेकिन लिली का कहना था कि उस इंसान का चेहरा गायब हो जाता है और उससे बात करने का कोई फायदा नहीं, उसे मरना होगा। Sam धीरे धीरे उस बड़े से आदमी की तरफ बढ़ता है जब एक लाइट फ्लिकर होती है और लाइट का ग्लास टूट के Sam पे गिरता है। तभी वहां वो बड़ा आदमी आ जाता है और वो Sam को लिली के साथ देख के कहता है कि तुम्हें इसके साथ नहीं होना चाहिए। वो Sam और लिली पे काइंड ऑफ हमला कर देता है और उसका चेहरा वापस से फीचरलेस हो जाता है। इस पॉइंट पे वर्जिल चिल्ला के कहता है कि उसे छोड़ दो और ये सुन के ये बड़ा आदमी वर्जिल के पीछे जाता है। अब इससे पहले Sam और लिली संभल के वर्जिल तक पहुंचते, ये बड़ा आदमी वर्जिल के साथ गायब हो चुका था। इसके बाद लिली और Sam लिफ्ट में भागते हैं, लेकिन ये बड़ा आदमी वापस आकर लिली को भी उठा ले जाता है। Sam किसी तरह लिफ्ट से भाग के वापस लॉबी एरिया में पहुंचता है जहां अब वो अकेला था। अब यहाँ पे वापस से हमें Sam की लाइफ की कुछ झलकियां दिखाई जाती है लेकिन as I said before, characters की लाइफ के बारे में हम सही समय पे डिटेल्ड रूप से जानेंगे। मूविंग ऑन, Sam को इस लॉबी एरिया में मोनिका मिलती है जो कि बताती है कि लॉबी एरिया में कोई डोर्स वगैरह नहीं है। इसके ठीक बाद लिफ्ट से लिली भी आती है जो कि लिफ्ट डोर्स की मदद से उस बड़े आदमी का गर्दन ही काट दी थी। देन फ्रैंक भी लॉबी एरिया में आता है एंड देन हम कार्टर को भी यहाँ आते देखते हैं। अब कार्टर को देख के फ्रैंक अपना गन उस पर तान देता है, सेइंग कि कार्टर एक मुजरिम है। वहीं कार्टर का कहना था कि फ्रैंक ही उसको बिना मतलब शूट कर दिया था। अब यहाँ पे मैं आपको फ्रैंक और कार्टर के लाइफ के बारे में थोड़ा बताना चाहूंगा। दरअसल hospital में आने से पहले फ्रैंक, जो कि एक कॉप है, वो किसी स्टोर में गया था। स्टोर में उस वक्त एक बंदा रॉबरी कर रहा था और स्टोर का ओनर फ्रैंक से कहता है कि हुडी वाला बंदा रॉबर है। फ्रैंक अपना गन लेके मुड़ता है, जहां वो स्टोर में तीन लोगों को देखता है, एक व्हाइट बंदा जो कि हुडी में था और वही रॉबर था, देन कार्टर जो कि हुडी में था एंड कार्टर वाज ब्लैक, लेकिन वो निर्दोष था, एंड देन वहां एक ओल्ड लेडी भी थी। कार्टर और ओल्ड लेडी फ्रैंक से कहते हैं कि रॉबर दूसरा वाला व्हाइट हुडी गाई है, लेकिन फ्रैंक मोस्टली रेसिस्ट था, इसलिए वो कार्टर पे ही हमला कर देता है। ऐसे में यहाँ गोलियां चलती है और वो असली रॉबर फ्रैंक को शूट करता है। फ्रैंक भी उसको शूट करता है और क्रॉस फायर में उस बूढ़ी औरत को भी गोली लगती है। इन सब के बीच कार्टर बच के बाहर भागता है, लेकिन फ्रैंक बाहर जाके कार्टर तक को गोली मार देता है जो कि एक निर्दोष था। इसी के बाद कार्टर और फ्रैंक इस hospital में भर्ती हुए थे और अब hospital में क्या हो रहा है वो तो आप जानते ही हैं। खैर hospital में Sam सबको साथ मिलकर यहाँ से निकलने का प्लान बनाने कह रहा था, लेकिन फ्रैंक और मोनिका बार बार कार्टर को क्रिमिनल बुला रहे थे। ऐसे में कार्टर फ्रैंक को रेसिस्ट कह देता है और फ्रैंक कार्टर को वहीं सर पे गोली मार देता है। इसके बाद फ्रैंक चार्ज लेता है और वो डिसाइड करता है कि सभी एलिवेटर से बेसमेंट यानी नीचे जाएंगे। एलिवेटर खुलता है और अचानक से एक अदृश्य घोस्टली पावर फ्रैंक को अंदर खींच लेती है। एलिवेटर के अंदर धुआं भरा हुआ था और यहाँ लिली Sam को उसके साथ रहने कहती है। मोनिका डर के भागती है और Sam मोनिका को काम डाउन करने उसके पीछे जाता है। Sam मोनिका को समझाता है कि भले स्टेयर्स और एक एलिवेटर में धुआं है, घोस्टली फिगर्स हैं, लेकिन एक दूसरा एलिवेटर भी है जिससे वो बाहर निकल सकते हैं। ये दूसरा एलिवेटर वही था जिससे Sam फर्स्ट टाइम आया था उस बूढ़े वाले आदमी से बच के। ऐसे में लिली, Sam और मोनिका उस एलिवेटर की तरफ जाते हैं और रास्ते में ये लोग hospital के मॉर्ग से गुजरते हैं। अब मॉर्ग में कुछ लोगों की लाश थी, लाइक वो बूढ़ी औरत जो कि कार्टर के साथ स्टोर पे थी और गन फायरिंग में मारी गई थी, देन स्टोर का एक्चुअल हुडी वाला व्हाइट रॉबर या फिर वो ड्रंक ड्राइवर जो कि Sam की कार को ठोक दिया था इत्यादि। अब इनकी लाश को देखकर हम मोनिका के अंदर थोड़ा पछतावा देख पाते हैं, क्योंकि पूरी लाइफ में वो सिर्फ अपनी ब्यूटी के पीछे भागी थी। इसके लिए वो फेस सर्जरी करवाई, बॉडी में अलग अलग सर्जरी करवाई और अभी वो अपना चेस्ट एनहांसमेंट करवाने आई थी, जिसके बाद वो इसी hospital में फंस गई है। एनीवेज, एक पॉइंट पे इस मॉर्ग में पड़ी सारी लाशें उठ जाती है और अचानक से यहाँ फ्रैंक फिर से आ जाता है। फ्रैंक फिर से सबको डरा धमका के सबके साथ नीचे आने लगता है, जहां उसे एग्जिट भी दिख जाता है। ऑल्दो इस एग्जिट के पास धुआं धुआं था, तभी एकदम से कार्टर भी यहाँ आ जाता है और वो फ्रैंक पे हमला कर देता है। ये दोनों एक दूसरे को चोटिल करते हैं, लेकिन फ्रैंक फिर से हाथापाई जीत लेता है। इसके बाद अचानक से फिर से घोस्टली अदृश्य पावर फ्रैंक को एग्जिट से बाहर खींच ले जाती है। अब इन घटनाओं के कारण मोनिका पूरी तरह से टूट चुकी थी और वर्जिल भी एकदम से यहाँ आ जाता है। लिली अब भी Sam को कन्विंस कर रही थी कि उसे एग्जिट से बाहर जाना होगा और नीचे ही रास्ता है, लेकिन अब Sam लिली की बात नहीं सुन रहा था, रादर वो वर्जिल के साथ एलिवेटर से ऊपर जाना चाहता था। यहाँ मोनिका रोए जा रही थी और एक पॉइंट पे हम लिली के आईज को ब्लैक होते देखते हैं, जिससे मोनिका भी धुएं वाले एग्जिट की तरफ खींची चली जाती है। ये देखकर Sam समझ गया था कि लिली सही नहीं है और इसीलिए फाइनली वो वर्जिल के साथ लिफ्ट में जाता है। यहाँ Sam को रियलाइज हो गया था कि वो अभी जिस जगह पे है वो रियल लाइफ तो बिल्कुल नहीं है, वरना सारे कैरेक्टर्स मरने के बाद ही वापस कैसे आ जा रहे हैं विदाउट एनी इंजरी। तो हाँ, मोस्ट प्रोबेबली ये किसी तरह का आफ्टर लाइफ है। वर्जिल का कहना था कि ये जगह ना हेल है, ना हेवन है और ना ही समथिंग इन बिटवीन। अब वर्जिल के साथ आगे बढ़ते हुए Sam को एक किड्स रूम जैसा जगह दिखता है जहां वो अपनी वाइफ को बच्चे के साथ देख पाता है। Now of course ये एक विजन था जहां Sam की वाइफ उसे काइंड ऑफ वापस बुला रही थी। ना उस पॉइंट पे मैं आपको Sam की लाइफ की कहानी थोड़ी और बता देता हूं। तो आप इतना तो जानते ही हैं कि Sam वर्कोहॉलिक था, उसका एक्सीडेंट टेक्स्ट और ड्राइव करने के कारण हुआ था, लेकिन यहाँ कुछ और डिटेल्स भी हैं। फॉर एग्जाम्पल Sam अपनी वाइफ पे शायद चीट भी किया था, ऑल्दो अब वो सुधर गया था और उसकी वाइफ भी उसको उस चीटिंग के लिए माफ कर दी थी। बट स्टिल Sam अब सिर्फ अपने काम में रहता था और वाइफ की केयर तक नहीं करता था, जबकि उसकी वाइफ Sam और उसके होने वाले बच्चे का बहुत ध्यान रख रही थी। कहीं ना कहीं Sam इन सब बातों को रिग्रेट कर रहा था और वो वर्जिल से पूछता है कि क्या मैं मर चुका हूं। वर्जिल कहता है कि यहाँ जो लोग भी हैं वो मृत नहीं हैं, बल्कि अगर आप इस जगह पे मारे जाते हो तो आप और भी डिसओरिएंटेड और पागल जैसे हो जाते हो। तभी वो बूढ़ा इंसान पागलों की तरह हमला कर रहा है, देन फ्रैंक और चिड़चिड़ा होता जा रहा है। इनफैक्ट कार्टर भी मरने के बाद जब वापस आया तो वो बहुत गुस्से में फ्रैंक पे हमला किया था। देखा जाए तो Sam यहाँ एक भी बार मरा नहीं था और इसीलिए शायद वो अब तक सेन है। लोग यहाँ जितना डिसओरिएंट होंगे वो यहाँ उतने लंबे समय के लिए फंसे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल वो तीन लेडीज जो कि बिना सोचे समझे सब पे हमला कर रही हैं वो काफी समय से फंसी होंगी। इनफैक्ट वो बूढ़ा इंसान तो सोचो कब से फंसा हुआ होगा। वर्जिल कहता है कि वो बस एक गाइड है जो कि Sam को सही जगह पहुंचाना चाहता है। इनफैक्ट डॉक्टर लिली भी एक गाइड है जो कि Sam को कहीं और ले जाना चाहती है। तो यहाँ शायद हेल हेवन या फिर लाइफ और डेथ का खेल हो रहा है, जहां वर्जिल एक अच्छा आदमी है और लिली बुरी है। हम फिर से Sam के एक्सीडेंट का सीन देखते हैं जहां वो मेडिक जो कि फ्रैंक को हौसला दे रहा था वो वर्जिल ही था। वहीं पे डिमोटिवेट करने वाली पुलिस लिली थी। देन कार्टर फ्रैंक वाले केस में वो बूढ़ी औरत काइंड ऑफ वर्जिल थी जो कि फ्रैंक को सही क्रिमिनल की तरफ पॉइंट कर रही थी। लेकिन स्टोर का ओनर काइंड ऑफ लिली थी जो कि फ्रैंक को भड़का रही थी ताकि फ्रैंक भड़क के अपना रेसिज्म दिखाए और कार्टर को खत्म कर दे जो कि एक निर्दोष था। इनफैक्ट मोनिका की सर्जरी के दौरान भी एक नर्स बोली थी कि तुम ऐसे ही बहुत खूबसूरत हो। वेल वो वर्जिल था, जबकि डॉक्टर कहता है कि मैं तुम्हें और खूबसूरत बना दूंगा, वो डॉक लिली थी। मतलब ये मेटाफर है काइंड ऑफ जो कि वर्जिल और लिली को रिप्रेजेंट करते हैं, एक्चुअल में वो लोग नहीं थे। आई होप आप यहाँ पॉइंट समझ रहे होंगे कि कैसे हर इंसान के लाइफ पे evil versus good, darkness versus light का एक द्वंद्व हमेशा रहता है और चॉइस इंसान के हाथ में है। यहाँ गुड या फिर लाइट वर्जिल है और ईविल या फिर डार्कनेस लिली। और लिली को आप लिलिथ भी कह सकते हो। इनफैक्ट इसका एक जिक्र भी मूवी में हुआ था। ये सब सुन के Sam डिसाइड्स कि वो जल्द से जल्द ऊपर जाएगा छत पे। यहाँ रास्ते में Sam को एक बच्ची दिखती है जो कि मूवी के दौरान एक दो बार कुछ सेकंड्स के लिए दिखी थी, लेकिन मैं आपको नहीं बताया because it was not important. But अभी बता रहा हूं क्योंकि अब बच्ची का थोड़ा रोल है और हम देख पाते हैं कि ये बच्ची थोड़ी जली हुई सी दिख रही थी। यहाँ Sam उसे अपने साथ ऊपर छत पे ले जाने लगता है। ये तीनों एलिवेटर में जाते हैं जहां वो बूढ़ा आदमी फिर से Sam पे हमला कर देता है। Sam उसे लड़ते हुए बच्ची को स्टेयर से ऊपर भागने कहता है और एक पॉइंट पे ये बूढ़ा आदमी Sam को स्टैब करता है, जिसके बाद Sam खुद को काइंड ऑफ रियल hospital में पाता है जहां कई लोग थे। यहाँ अगेन वो अजीब सी नर्स Sam को घसीट के वापस उसके बेड पे ले जाने लगती है और Sam देख पाता है कि रियल लाइफ में वो बुरी तरह चोटिल है और आईसीयू में है। उसकी वाइफ प्रे कर रही है कि Sam बच जाए, लेकिन डॉक्टर्स यहाँ Sam को वो इलेक्ट्रिक वाली ट्रीटमेंट होती है ना, जो कि वन टू थ्री चार्ज करके देते हैं, हाँ तो वो कर रहे हैं उसके हार्ट को रिवाइव करने के लिए। अब उसी इलेक्ट्रिक वाली ट्रीटमेंट की वजह से Sam एक बार लाइट ग्लास को टूटता हुआ महसूस किया था, अगर आपको याद हो तो। खैर इसके बाद Sam वापस इस हॉन्टेड टाइप hospital वाले सिनेरियो में आता है जहां नर्स का चेहरा भी फीचरलेस हो चुका था। तभी वर्जिल यहाँ आके नर्स पे हमला करता है और Sam को बचाता है। Sam यहाँ फिर से बेड पे उस बूढ़े पेशेंट को लेटा देखता है और उसको ऐसा लगता है कि कहीं वो बूढ़ा इंसान मैं ही तो नहीं हूं। वो वर्जिल से पूछता है कि मैं कितने समय से यहाँ फंसा हूं और वर्जिल कहता है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि ये फेसलेस लोग तुम्हें यहीं रोकना चाहते हैं, लेकिन you can always choose life, तुम्हारे पास चॉइस है। और हाँ, वो बड़ा आदमी था ना, वो भी अच्छा आदमी है जो कि तुम्हें नीचे जाने से बचाना चाहता था। खैर इस सब डिस्कशन के बाद Sam स्टेयर से ऊपर भागता है और लिली उसे फिर से स्टेयर्स पे रोकती है। वो कहती है कि रेज विथ मी, लेकिन Sam उसकी एक नहीं सुन रहा था। हमें दिखाया जाता है कि जो लोग भी लिली का साथ दिए, मतलब लिली के रास्ते पे गए, रेज किए, वो सब रियल वर्ल्ड में मर रहे हैं। For example Frank, Carter and Monica. तभी वहां फिर से वो बड़ा आदमी आता है और लिली को उठा ले जाता है। मौका पाकर Sam ऊपर भागता है और ऊपर छत के पास उसे वही बच्ची मिलती है जो कि ऑलरेडी वहां पहुंची हुई थी। और यहाँ रूफ के डोर के होल में से Sam सनलाइट फील कर पा रहा था। वो डोर ओपन करता है, यानी अब उसे रूफ का एक्सेस मिल चुका था। नाउ रियल लाइफ में हमें उस बच्ची को दिखाया जाता है जिसके फेस पे मरहम पट्टी थी। बच्चे के पेरेंट्स उसके करीब थे और वो काफी उदास थे। इधर Sam पहले बच्ची को डोर के थ्रू लाइट की ओर छत पे भेजता है। देन हमें रियल लाइफ में Sam की हालत दिखाई जाती है जहां वो बेहोश hospital में पड़ा है और उसकी वाइफ उसके साथ है। Sam की वाइफ उसे अपना होने वाला बच्चा महसूस करवाती है, देन उसे आई लव यू कहती है। और यहाँ हम देखते हैं कि Sam के फोन में अब सिग्नल आ गया था जिसपे उसके वाइफ का आई लव यू टेक्स्ट आया था। Sam I love you reply करता है और वो भी लाइट की ओर रूफ पे जाता है। इनफैक्ट Sam का रिप्लाई उसकी वाइफ के फोन पे भी आता है। इन सीन्स को देखकर ऐसा लग रहा था मानो ये बच्ची और Sam रियल वर्ल्ड में जिंदा हो गए होंगे, लेकिन रियल वर्ल्ड में मॉनिटर पे इनकी पल्स और हार्ट बीट जीरो दिखती है। यहीं पे फिल्म खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ये थी disquiet फिल्म की कहानी। एंड I know कि इस फिल्म को लेकर, स्पेशली इसके एंडिंग को लेकर आपके मन में काफी कंफ्यूजन होगा। मेरे मन में भी कंफ्यूजन है, स्टिल मैं आपको इसकी सारी थियरीज एक एक करके बता देता हूं। तो पहले अगर फिल्म की कहानी पे बात करें तो हम कुछ कैरेक्टर्स को देख पाते हैं जिनके जिंदगी की कुछ झलकियां हमें दी गई है। यहाँ मेन कैरेक्टर Sam था जो कि परफेक्ट हस्बैंड नहीं था। आई I mean mean, शायद वो पास्ट में चीट किया था, देन अभी वो फैमिली छोड़ के अपने वर्क में बिजी रहता था वगैरह वगैरह। स्टिल वो एक हार्ड वर्किंग ह्यूमन था जो कि अपनी बीवी से प्यार करता था और ऐसे में जब उसका एक्सीडेंट होता है तो वो खुद को एक अजीब से hospital में पाता है। ये जगह या तो ह्यूमन लाइफ और आफ्टर लाइफ के बीच की जगह है या फिर ये वो जगह है जहां डिसाइड किया जाएगा कि इंसान स्वर्ग में जाएगा या नर्क में। इस जगह पे दो गाइड्स हैं, पहली लिली जिसे हम लिलिथ भी कह सकते हैं और दूसरा गाइड है वर्जिल। लिलिथ लोगों को मौत, डार्कनेस या फिर नर्क की तरफ धकेलने की कोशिश करती है, which also is an easy way out. वहीं वर्जिल लोगों को जीवन, लाइट या फिर स्वर्ग की तरफ भेजना चाहता है, which usually is the hard way out. इन्हीं चीजों को बेसमेंट और रूफ या फिर हम कह सकते हैं नीचे या ऊपर से रिप्रेजेंट किया गया है, जहां बेसमेंट मतलब नीचे जाना मतलब कि मौत, डार्कनेस या फिर नर्क है, और रूफ यानी कि ऊपर जाना रिप्रेजेंट करता है जीवन, लाइट या फिर स्वर्ग को। Now the interesting part is कि यहाँ दिखाए गए कैरेक्टर्स के पास एक चॉइस थी कि वो क्या चूज करना चाहते हैं। अब चाहे वो फ्रैंक हो, मोनिका हो, कार्टर या फिर Sam, लेकिन कुछ कैरेक्टर्स को चॉइस नहीं दिया गया था, वो सीधे मॉर्ग में थे क्योंकि वो बहुत ज्यादा बुरे लोग थे। लाइक वो ड्रिंक एंड ड्राइव करने वाला इंसान जो Sam की कार को ठोका था, या फिर वो हुडी वाला व्हाइट रॉबर क्योंकि वो तो रॉबर ही था। जहां तक उस बूढ़ी लेडी की अगर हम बात कर रहे हैं तो वेल हो सकता है वो सिर्फ वर्जिल की एक काइंड ऑफ मैनिफेस्टेशन थी जो कि वहां थी। बाकी characters like Sam, Frank, Monica और कार्टर ये निहायती बुरे या अच्छे लोग नहीं थे, रादर समवेयर इन बिटवीन। इसलिए यहाँ इनका जजमेंट हुआ जहां इन्हें मिला चॉइसेस। अब फ्रैंक यहाँ भी अपना रेसिज्म नहीं छोड़ा और गलत चॉइसेस लिया, इसलिए वो नीचे गया और रियल लाइफ में भी मर गया। मोनिका भी हार मान गई और उसका भी वही हश्र हुआ। कार्टर वैसे तो कुछ खास बुरा किया नहीं, लेकिन एक बार जब यहाँ फ्रैंक उसे मार दिया था तब वापस आने के बाद वो भी एकदम डिल्यूजनल और वॉयलेंट हो गया था। एक Sam ही था जो कि अंत तक अच्छाई की तरफ रहा, हालांकि बीच में वो भी भटका था, लेकिन इन द एंड वो रूफ तक गया जहां उसे लाइट दिखा। अब आपको याद होगा कि Sam पे एक बूढ़ा आदमी अटैक कर रहा था और Sam को ऐसा लगता है कि वो बूढ़ा आदमी वही है। सो इट्स क्वाइट पॉसिबल कि Sam को एक विजन दिखाया जा रहा था कि अगर वो सही रास्ते पे नहीं गया तो वो जिंदगी भर यहाँ फंसा रह सकता है, वैसे ही बूढ़ा हो जाएगा और बिना मतलब लोगों पे अटैक करता रहेगा। नाउ देखा जाए तो फिल्म में लिली या लिलिथ का कैरेक्टर कहीं ना कहीं जूइश माइथोलॉजी को नजर में रख के लिखा गया है, जहां लिलिथ को गार्डन ऑफ ईडन से बैनिश कर दिया गया था। वहीं वर्जिल एक एंशिएंट रोम पोएट थे, लेकिन उनके काम को अगर आप देखेंगे तो उसका रिप्रेजेंटेशन भी यहाँ समझ पाएंगे। उस पर हम इस वीडियो में डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि ये वीडियो ऑलरेडी काफी लंबी हो चुकी है। The point that I am trying to say here is कि यहाँ कैरेक्टर का नाम और रिप्रेजेंटेशन भी सोच समझ के किया गया है। अब आते हैं सबसे बड़े डिबेट पे कि क्या लास्ट में Sam और वो छोटी बच्ची रियल जिंदगी में जिंदा बच पाए या फिर ये जगह स्वर्ग और नर्क का डिसीजन लेने के लिए था। वेल दिस डिपेंड्स कि ये hospital किस तरह की जगह थी। अगर ये hospital एक ऐसी जगह थी जो कि ये डिसाइड करता है कि कैरेक्टर्स आफ्टर लाइफ में कहां जाएंगे, देन सारे कैरेक्टर्स ऑलरेडी मर चुके थे। Sam और वो बच्ची हेवन की ओर गए, इसलिए शायद मूवी के एंड सीन में रियल लाइफ में दोनों के मॉनिटर पे जीरो पल्स और हार्ट रेट था, मतलब कि वो लोग मारे ही गए थे, जस्ट दैट हेवन या हेल में जाने का डिसीजन यहाँ पे हो रहा था। वहीं अगर हम ये कंसिडर करें कि ये जगह रियल लाइफ और आफ्टर लाइफ के बीच की जगह थी, देन Sam और वो बच्ची जिंदगी पाएंगे। भले उनका मॉनिटर फिलहाल जीरो हार्ट रेट और पल्स रेट बता रहा है, लेकिन शायद फिल्म जब खत्म होगी उसके बाद ये दोनों यहाँ से एकदम रिकवर कर जाएंगे, मतलब इस फिक्शनल वर्ल्ड में ऑफ कोर्स। इट्स क्वाइट पॉसिबल कि ये पूरी लड़ाई टफ पाथ्स लेके जिंदा रहना या फिर इजी पाथ्स लेके मरने की लड़ाई थी। इस पूरे मिस्ट्री को डायरेक्टर हम व्यूअर्स पे छोड़े हैं ताकि हम अपने ढंग से इसे इंटरप्रेट कर सकें। ऐसे में आप बताइएगा कि आपका क्या मानना है। मेरा पर्सनली मानना है कि Sam और वो बच्ची जिंदा बच जाएंगे रियल लाइफ में, क्योंकि वर्जिल फिल्म में कहा था कि जीना और मरना भी एक चॉइस है एट दिस प्लेस, जिसे Sam को खुद चुनना है, और Sam और वो बच्ची जीवन को चुने थे। नाउ एक्सप्लेनेशन सुन के आप ये सोच रहे होंगे कि भाई इस मूवी को जीरो परसेंट रेटिंग्स और जस्ट थ्री पॉइंट एट स्टार्स कैसे मिले हैं। वेल, भले मूवी डीप है, लेकिन अगर आप फिल्म देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि यहाँ डायरेक्शन काफी वीक है, और डायरेक्शन से भी ज्यादा कुछ वीक है तो पात्रों की एक्टिंग, मतलब कुछ पॉइंट्स पे एकदम कॉर्नी और चाइल्डिश लगती है। फिल्म के एंड तक हम कंफ्यूज ही रहते हैं, not in a good way, और इसलिए लोग शायद फिल्म को पसंद नहीं कर पा रहे थे। फिल्म के कैरेक्टर्स बहुत ही कैरिकेचरस वे में लिखे गए हैं, जो कि एक हॉरर जैसे फिल्म के लिए सूट नहीं करता। कॉमेडी होता तो अलग बात थी। स्टिल आई बिलीव कि ये फिल्म इतना कम रेटिंग्स तो डिजर्व नहीं करती। I mean zero percent on Rotten Tomatoes is bit too much. मैं पर्सनली इस फिल्म को फाइव आउट ऑफ टेन स्टार्स दूंगा क्योंकि इसमें डीपर मीनिंग्स थी। अब इस पे आपका क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा, और याद रखना आपको भी रेटिंग करना है आउट ऑफ टेन। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल पे नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा क्योंकि हम अपने चैनल पे ऐसी वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।